हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea के बारे में। क्या latest news निकल कर आई है, किस लिए आज इतना तेजी देखने को मिली Vodafone Idea में और आज का परफॉर्मेंस कैसा था और कल इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, उसके बारे में सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। वेल फ्रेंड्स, आज Vodafone Idea के शेयर होल्डर्स जिन्होंने एट रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे या एट रुपीज़ एटी पैसे पर परचेस करके लगाया था, उनके चेहरे पर स्माइल तो ज़रूर आई होगी, क्योंकि आज उन्हें एक बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला और जो हायर लेवल पर परचेस करके बैठे हुए हैं जैसे कि टेन रुपीज़ ट्वेल्व रुपीज़, उन्हें भी थोड़ा राहत मिली होगी, क्योंकि आज एक बड़ा जंप लगाया है Vodafone Idea के शेयर ने। उसके पीछे क्या रीज़न है, क्यों इतनी बड़ी तेज़ी आई थी और मंडे इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, उसके बारे में भी हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। और latest news भी क्या निकल कर आई है उसके बारे में भी आगे विस्तार में बात करेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको इसी तरह की latest news और analysis सबसे पहले मिले। न्यूज़ से पहले चलिए आज का परफॉर्मेंस देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था Vodafone Idea का। आज ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली Vodafone Idea के शेयर में। ये क्लोजिंग दिया है नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो eight point five seven percent की इसमें बड़ी तेज़ी देखने को मिली। मैंने अपने कल के वीडियो में भी बताया था फ्रेंड्स के माल उठा लो, कहा था कि इसमें फंड रेजिंग ज़रूर होगी और इसमें एक बड़ी तेज़ी आने की संभावना है करके आपको बताया भी था। जिन लोगों ने मेरा वीडियो देखा था और पोजीशन बनाया है वो लाइक हिट करके अप्रिशिएट कीजिएगा। Vodafone Idea ने ओपनिंग दी थी नाइन रुपीज़ फाइव पैसे पर और ये हाई लगाया नाइन रुपीज़ सिक्सटी पैसे और ये लो लगाया था नाइन रुपीज़ फाइव पैसे। जो ओपन हुआ था वही इसका लो था। इसके बाद एक बड़ी तेज़ी देखने को मिली। उसके पीछे रीजंस है फ्रेंड्स, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि क्या रीजंस है। चलिए हम एनएसई के वेबसाइट पे देख लेते हैं कि कैसा कारोबार था। यहाँ पे क्वांटिटी ट्रेडेड है 58 करोड़ 3 लैक्स की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है 23 करोड़ 12 लैक्स 5000 की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। अगर हम परसेंटेज में देखें तो 39.84% की इसमें डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही अच्छा परसेंटेज है इतनी बड़ी क्वांटिटी के लिए। आज बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुई है। अगर हम बीएसई के वेबसाइट के बारे में बात करें तो यहाँ पे क्वांटिटी ट्रेडेड है 16 करोड़ 18 लाख 76,000 की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है 6 करोड़ 60 लाख की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखा जाए तो 40.78% की इसमें डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही अच्छा परसेंटेज है। अभी भी डिलीवरी परसेंटेज में बहुत अच्छा काम हो रहा है। ये पर्टिकुलर शेयर में लगभग 40% की डिलीवरी उठाई गई है और आज बहुत ही अच्छे नंबर्स में क्वांटिटी ट्रेड हुई है और, और डिलीवरी भी अच्छी क्वांटिटी में उठाई गई है। चलिए फ्रेंड्स, हम न्यूज़ देख लेते हैं कि क्या न्यूज़ निकल कर आई है। दो ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आई है Vodafone Idea में, जिसकी वजह से आज एक बड़ी तेज़ी देखने को मिली इस पर्टिकुलर शेयर में।
पहली न्यूज़ तो आपको पता ही है कि लगातार मैं आपको कह रहा था कि फंड राइजिंग ज़रूर होगी इसमें, क्योंकि जिस तरह के एफर्ट्स मैनेजमेंट के द्वारा देखे जा रहे थे, अलग-अलग डायरेक्शंस में काम कर रहे थे फंड राइजिंग के लिए, और, और मैंने कहा भी था कि इसमें ज़रूर फंड राइजिंग होगी। यहाँ पे एक न्यूज़ निकल कर आई है उसी बेसिस पर, जैसे कि आप देख सकते हैं Vodafone Idea said it that it continue to explore fundraising opportunity and will inform the regulators once proposal to raise rupees 25,000 crores is considered by its board. तो 25,000 करोड़ के फंड राइजिंग की पूरी तैयारी चल रही है और जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस है जो इंटरेस्ट भी दिखा रहे हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में, और अगर ये इम्प्लीमेंट भी नहीं होता तो प्लान बी भी रेडी है जो कि यू ब्रॉडबैंड को बेचकर इसमें फंड राइजिंग होगी। उसका भी अपडेट आया था फ्रेंड्स हमें, जो कि मैंने इस चैनल पर अपडेट किया था। अगर आप ये चैनल पर नए हैं और आपको इसी तरह की latest news चाहिए तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की latest news मिल सके। और एक, एक ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आई है फ्रेंड्स एजीआर रिलेटेड, जिसकी हियरिंग होगी 19th July को। ये एक बड़ी हियरिंग होगी टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए, क्योंकि इसमें एयरटेल और Vodafone दोनों इन्वॉल्व है और मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट Vodafone Idea और एयरटेल के फेवर में ये केस सुनाएगी, जिसकी वजह से आपको एक बड़ी तेजी देखने को मिली। एक बड़ी मात्रा में इस ट्रेडिंग हुई है फ्रेंड्स आज और बड़े मात्रा में डिलीवरी उठाई गई है, जिसका क्लियर इंडिकेशन है कि मंडे भी इसमें तेजी देखने को मिल सकती है, 2 से 3% की तेजी देखने को मिल सकती है फ्रेंड्स। जैसा कि हमारा एम था ट्वेल्व रुपीज थर्टीन रुपीज का जल्द से जल्द देखने को मिल सकता है अगर फंड राइजिंग भी हो जाती है तो। और मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी कहा था कि Vodafone Idea इतना इजीली गिव अप करने वाला नहीं है और जरूर इसमें कमबैक होगा और अपने कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए अलग-अलग पैकेजेस में 40 टू 50 रुपीज डिस्काउंट भी दे रहा है फ्रेंड्स। एक नई न्यूज निकल कर आई थी, जिस तरह के काम कर रहा है Vodafone Idea का मैनेजमेंट, तो मुझे लगता है कि आपको जरूर 13 से 15 रुपए का टारगेट भी ये ईयर एंड तक देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स ये तो मेरे व्यूज थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखा तो इसे लाइक कर कर एनकरेज करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह के latest news और एनालिसिस सबसे पहले मिले।